हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए KVS PGT biology की जो भी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उनके लिए syllabus और पेपर पैटर्न थोड़ा लेके आई हूँ। syllabus तो आपको बाद में बताती हूँ, पहले थोड़ा पेपर पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि एग्ज़ाम पैटर्न भी पता होना चाहिए कैसे क्या रहता है। तो टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं, सबसे पहले 150 मिनट टाइम ड्यूरेशन रहती है और जो है एमसीक्यू है 150 ही एमसीक्यू जो है आते हैं पेपर के अंदर। ओके, अब नाउ अगर मैं आगे बात करूं तो जो है मार्क्स, कितने मार्क्स का होगा पेपर? 150 मार्क्स का होता है, यानी कि जो एक क्वेश्चन है वो एक मार्क का हो गया। ओके स्टूडेंट्स, फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो जनरल इंग्लिश की, अब सब्जेक्ट देख लेते हैं कौन कौन से आते हैं। सबसे पहले दो होते हैं, दो सेक्शन होते हैं। पहले सेक्शन में तो क्या आएगा, जनरल इंग्लिश आती है और जनरल इंग्लिश जो है वो जनरल इंग्लिश कितने नंबर की आती है, कितने क्वेश्चन आते हैं, तो दस क्वेश्चन आते हैं, मतलब वही हो गया कि एक क्वेश्चन एक नंबर का। ओके, फिर नेक्स्ट देखिए जनरल हिंदी आती है, हिंदी भी आती है। अब हिंदी के भी कितने क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन आते हैं। जीके आती है और करंट अफेयर आती है, दोनों से लगा लगा लो कितने होंगे, दस क्वेश्चन उनसे आते हैं, जीके और करंट अफेयर मिक्स। ठीक है, बाकी आपको पता ही है करंट अफेयर ज़्यादा पूछी जाती हैं, जीके का तो पॉलिटी से आ गया, जैसे एक आधा क्वेश्चन पॉलिटी से पूछ लिया, हिस्ट्री से आ गया, बाकी मोस्टली मैंने बहुत सारे एग्जाम्स में देखा है करंट अफेयर से ही आते हैं क्वेश्चंस ज़्यादातर। अब उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो आपकी जो है रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो दस क्वेश्चन वहाँ से आते हैं, रीजनिंग से आते हैं दस क्वेश्चन। ठीक है, ज़्यादा हाई फाई रीजनिंग नहीं आती, नॉर्मल आती है। आप प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखोगे ना एक बार, वो भी कर लोगे ना, बस वैसे एक बार उसको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लेना आप, बहुत सारे लगभग तीन चार पाँच करके देख लेना, तब आपको समझ आ जाएगा कि हाँ भाई रीजनिंग कैसे आ रही है एग्जाम्स के अंदर। उसके बाद देखिए बेटा क्या आती है, कंप्यूटर लिटरेसी, दस क्वेश्चन यहाँ से आते हैं कंप्यूटर से। ठीक है, फिर पैडागोगी की अगर हम बात करें तो पैडागोगी के बीस क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, पैडागोगी के जो है कितने क्वेश्चन आते हैं, बीस क्वेश्चन आते हैं। बीएड में पढ़ी भी होगी आप सभी ने पैडागोगी, तो वो वहाँ से कर सकते हो आप, नहीं तो काफ़ी अच्छी अच्छी बुक्स भी हैं पैडागोगी की। ठीक है, वहाँ से भी कर सकते हो या बहुत सारे अदर चैनल्स हैं वहाँ से भी आप देख सकते हो। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो कितना हो गया, लगा लो, अगर मैं बात करूँ जनरल इंग्लिश हो गई, दस क्वेश्चन यहाँ से हो गए, हिंदी के कितने क्वेश्चन, दस क्वेश्चन हिंदी से हो गए। अच्छा, जीके और आप लगा लो करंट अफेयर को मिला के दस क्वेश्चन यहाँ से हो गए, रीजनिंग के दस क्वेश्चन हो गए, ठीक है, कंप्यूटर लिटरेसी के हो गए दस क्वेश्चन और पैडागोगी के मान लो बीस हो गए, ठीक है। तो टोटल करना कितना हो गया, ten ten twenty thirty forty fifty sixty seventy, माना जो आपका है सेवेंटी नंबर यहाँ हो गए, ठीक है, पार्ट वन पे। फिर बच गया कितना, अस्सी नंबर का। तो ये जो अस्सी नंबर का जो पेपर है, अस्सी मार्क्स का जो है, ये आपका बेटा सब्जेक्टिव आएगा पूरा का पूरा। सब्जेक्टिव मतलब जो बच्चे हिंदी के हैं तो वो हिंदी का ही आएगा, अगर बायो के स्टूडेंट्स हैं तो बायो के ही आएंगे, ठीक है। अस्सी मार्क्स के जो भी क्वेश्चन है ये पूरा आपका सब्जेक्टिव आएगा। मैथमेटिक्स वाले हैं तो मैथमेटिक्स वालों का आएगा, ओके। अब नाउ हम स्टार्ट करते हैं syllabus PGT biology वालों का। तो देखो ये आपका पूरा का पूरा ऊपर हेडिंग्स भी पढ़ लो अच्छे से। Specific syllabus included the concept of NCERT syllabus, कुछ नहीं है, इलेवन ट्वेल्थ का syllabus है सारा का सारा। और थोड़ा बहुत आता है ना तो पोस्ट ग्रेजुएशन पीजी लेवल का भी एक आधे क्वेश्चन ऐसे उठ के आ जाते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत कंसेप्ट आपने ग्रेजुएशन और पीजी कर रखी होगी I hope, ठीक है। हाँ PGT biology तो पीजी तो करोगे ही, तो वहाँ से वो भी आपने अच्छे से पढ़ी होगी तो क्वेश्चन हो जाएंगे आराम से सोल्व। बाकी इलेवन ट्वेल्थ का मोस्टली, क्योंकि जो syllabus है ना वो तो इलेवन ट्वेल्थ का ही है, ठीक है। The living world class eleventh का चैप्टर है, पहला ही चैप्टर है द लिविंग वर्ल्ड। इसके बाद आगे चलते हैं biological classification, second chapter class eleventh, plant kingdom हो गया, एनिमल किंगडम हो गया, ठीक है, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट हो गया। वैसे मैंने जो है सीरीज़ स्टार्ट भी करवा रखी है, बायोलॉजी सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जाके देखोगे तो आपको बहुत सारे कंसेप्ट तो वहाँ से भी क्लियर हो जाएंगे। और फिर थोड़ी बहुत आप एनसीईआरटी पढ़ना इलेवन ट्वेल्थ की, और पीजी की में भी आपने कुछ बुक्स स्टैंडर्ड बुक्स को भी आप पढ़ सकते हो। बाकी एनफ है इतना, अस्सी मार्क्स है के क्वेश्चंस आएंगे, थोड़ा बहुत आता है पीजी के से, पीजी लेवल का तो, लेकिन ज़्यादातर मैंने देखे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ की बुक से ही ज़्यादा पूछे जा रहे हैं क्वेश्चंस, ओके। नेक्स्ट देखते हैं एनाटॉमी हो गया फ्लावरिंग प्लांट का, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, सेल हो गया। बाकी मैं सारे चैप्टर करवाऊंगी, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं करवाऊंगी, सारे चैप्टर करवाऊंगी, बट आपको फिर भी जिनका भी अभी पेपर आया हुआ है रिसेंट में दो महीने के अंदर, उनको तो अपनी बुक कवर करनी ही है। बायोमोलिक्यूल्स हो गया, सेल साइकिल हो गया, फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट, रेस्पिरेशन इन प्लांट्स हो गया, ठीक है, plant growth, breathing and exchange of gases, ये सारे क्लास इलेवेंथ के हैं, सारे क्लास इलेवेंथ के टॉपिक है। Locomotion, movement, excretory product and their elimination, ठीक है, न्यू क्या है, न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन हो गया, केमिकल कोऑर्डिनेशन, इंटीग्रेशन हो गया। अब ठीक है, ये आपका यहाँ तक ख़त्म होता है, यहाँ तक क्लास इलेवेंथ ख़त्म। नेक्स्ट स्टार्ट होता है आपका ट्वेल्थ क्लास का ही है, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास में sexual reproduction in flowering plant है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन अभी जो सीरीज चली हुई है बेटा ह्यूमन रिप्रोडक्शन की चली हुई है, बहुत अच्छे से अगर आप समझोगे ना और फिर एन सी ई आर टी को उठा के पढ़ोगे तो काफ़ी हेल्प मिलेगी, बहुत, काफ़ी नहीं बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। क्योंकि एन सी ई आर टी की लाइंस में एक एक लाइन इतनी इंपॉर्टेंट होती है एन सी ई आर टी की, वो ऐसे ईजिली समझ नहीं आती, ठीक है। तो ये ह्यूमन रिप्रोडक्शन मैंने स्टार्ट करवाई रखा है, ठीक है, अभी ख़त्म नहीं हुआ है, अभी थोड़ा बचा हुआ है, ठीक है, उसको भी करेंगे आगे। बहुत सारे हैं, मैंने देखा है टीचर्स एक ही वीडियो में कंप्लीट करवा देते हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन। ये काफ़ी एसएससी और रेलवे वाले स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज चली हुई है, जिनको जो नॉन बायोलॉजी वाले हैं, जिनसे बायोलॉजी के क्वेश्चन सोल्व नहीं होते, तो वो भी वहाँ से कर लेंगे। रिप्रोडक्टिव हेल्थ ये भी आपका स्टार्ट करवाऊंगी, ठीक है। Principle of inheritance and variation हो गया, मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस ये भी क्लास ट्वेल्थ का है, इवोल्यूशन हो गया, ठीक है, human health and disease, biotech principle and processes, ये भी जेनेटिक इंजीनियरिंग वगैरह, इसमें डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ोगे आप, बायोटेक एंड इट्स एप्लीकेशंस, ये भी क्लास ट्वेल्थ, बाकी जो भी जितना भी सिस्टम बच गया क्लास ट्वेल्थ का ही है। Organism and population, ecosystem, biodiversity and conservation. सर्दी बहुत हो चुकी है, सर्दी से बच के रहना है, मैं तो काँप रही हूँ <laughs> बट फिर भी कोई नहीं। देखो रिप्रोडक्टिव हेल्थ हो गया, principle of inheritance and variation, सारा यूं का यूं बेटा क्लास ट्वेल्थ का है, एवरीवन समझ रहे हो ना। Evolution, human health and disease, यहाँ से तो बहुत क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से तो ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ से तो मैंने इतने क्वेश्चन देखे ना, रेलवे में भी, एसएससी में भी, यहाँ से तो बहुत, ये चैप्टर तो मतलब स्पेसिफिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट वालों ने शायद ज़्यादा प्यारा चैप्टर लगता है ये उनको, ठीक है। ये बार बार क्यों आ रहा है, बायोटेक एंड इट्स एप्लीकेशन हो तो गया था, ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशंस हो गया, इकोसिस्टम, बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन, तो यहाँ आपके क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक कंप्लीट होते हैं।
ठीक है। आप ज़रूर जिनका भी पेपर अभी आया हुआ है तो वो तो इलेवन ट्वेल्थ के एन सी तो पहले करके ही जाएँ, फिर थोड़ा बहुत अगर आपको पीजी के लेवल का देखना है तो थोड़ा पाथ फाइंडर को पढ़ लेना, ठीक है, बस काफ़ी है पाथ फाइंडर। बाकी ज़्यादा स्टैंडर्ड बुक्स में अगर आप जाओगे ना, घुसोगे तो ये भी नहीं होगी। पहले इसको करो, पहले बेसिक निपटाओ, फिर उसके बाद थोड़ा बहुत पाथ फाइंडर को देखो, जो आपको लग रहा है कि एन सी आर टी से क्लियर नहीं हो पाथ फाइंडर से क्लियर करो अपने टॉपिक्स को और अच्छे से अपने सब्जेक्ट की क्लियरिटी बनाओ। अस्सी मार्क्स का है तो देख लो कितना मेन है, बहुत मेन है। पहले इसको करो और थोड़ी बहुत अपना ये तो देखना ही है आपको, जनरल इंग्लिश वगैरह, बाकी वीडियोस मैं लाती रहूँगी, वो हर एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है।